वेज़े हैंर है लूम वेप्टम तो यूतूब तो आज की इस वीडियो के नगर मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह से आप ब्लirst कर सकते हो पॉर्ट वेबिशल्ट ईंदब अपने मुबाइल डिवाइस के नगर किस तरह से browser में basically आप totally block कर सकते हो upon websites को यह चीज मैं आपको बताऊँगा आज की इस video के इंदर तो video start करने से पहले यह बताने से पहले आपको कि किस तरह से आप totally block कर सकते हो upon websites को phone में या browser में यह बताने से पहले मैं आपके साथ कुछ personal बाते शेयर करना चाहता हूँ कुछ thoughts basically share करना चाहता हूँ मैं आपके साथ तो जलिए start करते हैं अब so सबसर्फ पहली चीज मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ कि अगर आप parents हैं यानि कि आपके बच्चे हैं और आप porn websites को इसलिए block करना चाहते हूँ ताकि आपके बच्चे उनको ना देख पाएं गलत चीजे ना देख पाएं कोई भी adult चीजे basically ना देख पाएं online तो यह video उन parents के लिए 100% work करेगी ही करेगी लेकिन अगर आप ऐसे इंसान हैं जिसकी age 19 है या 16 है या 21 है या 21 से जादा है और वो चाहता है कि वो अपने लिए अपने लिए अगर आप चाहते हो कि आप अपने फोन में porn नहीं देखना चाहते है या फिर आपको porn देखने की basically आदत है और आप चाहते हो कि अप से आप porn ना देखो इसलिए आपने ये वीडियो चलाई गी है तो basically ये वीडियो आपके लिए काम नहीं करने वाली है because आप 16 आपकी age 16 है 21 है 18 है कोई भी age आपकी हो सके 16 से उपर और आजकल तो जो 14 साल के बचे हैं या 12 साल के बचे हैं उनको भी mobile devices के बारे में पता है assess के बारे में पता है security के बारे में पता है so basically अगर मैं आपको कितने भी application बता दूँ जो block करते हैं upon websites को तो आप basically करोगे क्या अगर आपको देखने का मन किया upon websites और आपसे control नहीं हुआ तो आप या तो उस application को delete कर दोगे या uninstall कर दोगे अब मैंने चलो ये भी बता दिया आपको कि कीस तरह से आप रोख सकते हो खुद को उस application को uninstall करने से तो फिर उस case में आप क्या करोगे आप अपना laptop खोल दोगे या computer खोल दोगे चलो मान लिया कि आपके बास laptop भी नहीं है ना computer है तो उस case में आप क्या करोगे उस case में आप अपने phone को ही reset कर दोगे या फिर उसका alternative ढूलोगे आप फिर से YouTube में आओगे जैसे आपने YouTube में search किया how to block upon website और फिर आपने मेरी video देखी उसी तरह से आप क्या करोगे फिर से YouTube में आओगे और वहां पे लिक होगे कि किस तरह से हम इन applications को delete कर सकते हैं बला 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 और आप delete कर दोगे और phone देखने फिर से start कर दोगे अगर आप एक parents हो और आप अपने बच्चों के लिए block करना चाते हो ये websites को ये video आपके लिए 100% काम कर जाएगी लेकिन आप अगर एक adult हो या teenager हो जिसको phone देखने की आदत है और वो रोकना चाता है इस आदत को basically तो ये जो method मैं आपको बता हूँगा ये 50% काम करेगा आपके लिए और 50% आपको अपना भी देना पड़ेगा कोई भी चीज तब तक काम नहीं कर सकती जब तक आप नहीं चाहोगे तो आपको अपना भी थोड़ा बहुत contribution देना पड़ेगा इस चीज में तब भी आप रोक पाओगे ये सारी चीज़े otherwise आप नहीं रोक पाओगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सीखना तो मुझे फिर से रिकॉर्ड करनी पूर रही है सारी की सारी वीडियो because हुआ क्या basically मैंने रिकॉर्ड की थी वो वीडियो लेकिन वो मैंने प्राइविट ब्राउजर में उपन किया और प्राइविट ब्राउजर को उसने रिकॉर्ड नहीं किया जिस वज़े से रिकॉर्डिंग नहीं हो पारी तो मैं फिर से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ से चलिए स्टार्ट करते हैं सीखना अब जो पेरेंट्स हैं और जो टीनेजर्स हैं या जो भी अडल्ट्स हैं मैं सज़ेस्ट करूंगा आपको कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए अब यहां पर मैं Android के लिए करके दिखांगा आपको कि Android में किस तरह से आप ब्लॉक कर सकते हैं पॉर्ड वेबसाइट को इन यूर वेब ब्राउजर्स अप्लिकेशन नाम है Dr.Safety को हम डाउनोड करेंगे यह रही वह अप्लिकेशन जिसकी मदद से हम ब्लॉक करेंगे पॉर्ण वेबसाइट को इस अप्लिकेशन के बारे में मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था लेकिन कुछ लोग ने कमेंट किया कि यह अप्लिकेशन प्लेस्टोर में अबलेबल नहीं है लेकिन ऐसा नहीं था यह प्लेस्टोर में अबलेबल है प्रॉपरली अबलेबल है बेसिकली होता क्या है कि जब आप कुछ अप्लिकेशन के लिए कई बार सर्च करते हो और साथ ही साथ जो है इस application application की shareable link मैं आप वो description में दे दूँगा, तो वहां से जाके भी आप इसको download कर सकते हो, okay, play store की official link दूँगा मैं सिरफ और सिरफ, okay, और अब इसको install कर लेते हैं, okay, तो 17 MB का size है इस application का, तो काफी जल्दी जो है ये download हो जाएगी, okay, तो यहां पे जो ह हूँ, हिमाचन में रहता हूँ, तो यहां पे बहुत ज़्यादा speed slow होती है, okay, तब तक यह download होती है, तब तक मैं आपको इस application के फाइदे बता देता हूँ, okay, तो सबसे पहला फाइदा है, यह application बिल्कुल free है, okay, आपको कोई पैसे नहीं देने पड़ेंगे, freely आप इस application का यूज कर सकते हो, इस application के साथ साथ आपको various features आते हैं, जैसे कि आपको scanner मिलता है, junk file scanner मिलता है, okay, safe browsing का feature आपको मिलता है, इसके अंदर, okay, और साथ ही साथ आपको इसमें app lock भी मिलता है, antivirus का काम भी यह application करती है, लेकिन हम इस application के थुरू जानेंगे, कि किस तरह से इस application के से हम block कर सकते हैं, pond websites को, वो हमारा main motive है, okay, pond websites को block करना, तो काफी time ले रहा है, यह download होने में, यहाँ पे speed ही नहीं है, okay, so, जल्दी जी हो जाए बस, download, okay, तो 7 MB हो गया, okay, 10 MB हो गया, अब 14 हो गया, अब 17 हो गया, okay, और यह अब installation के लिए लग जाएगा, okay, so, installation में थोड़ा सा ही time लगएगा, okay, और यह install हो गया, 1, 2, 3, okay, so, यह install हो गया, okay, अब इस application को open करते हैं, phone में, okay, बहुत easily आप इसका use कर सकते हो, okay, बहुत easy to learn है य नहीं है, इस application में, तो open करूँगा application को, okay, और इसमें automatically app lock लग गया, okay, so, यहाँ पर open कर दिया यह application को मैंने, तो शुरू में कुछ इस तरह की यह दिखाई देगी आपको, okay, और उसके बाद आपको सिर्फ back करना है, और back करना है, बस थोड़ी बहुत detail ही आपको देगा इस application के बार में, और कुछ नहीं, okay, एक और शीज में आपको बतातू, यह जो वीडियो है, मैं बना रहा हूँ, 28 October 2018 को, okay, हो सकता है कि आप यह वीडियो देख रहे हो, November को, या January को, या February को, या 2019 में आप देख रहे हो इस वीडियो को, okay, तो हो सकता है, उस case में इस application का नया version आ गया हो, और यह थोड़ी different दिखाई दे, okay, तो उस case में डरने की बात नहीं है, घवराने की बात नहीं है, okay, आपको सिरफ instructions को follow करना है, okay, उन options को जो मैं आपको बताऊंगा, design में तो changes आते जाते रहते हैं, okay, तो हमें क्या करना है, उपर आपको एक option मिलेगी menu की, इस प कि हम pawn websites को block कर पाएं, तो यही option उस चीज के काम आएगी, okay, so safe web surfing में click कर देंगे, okay, और यह page जो है, कुछ इस तरक आपको दिखाए देगा, यहाँ पर various options आपको दिखाए देंगी, okay, बहुत easy options है, okay, तो सबसे पहली option है, website protection, जो कि हमें enable करनी है, okay, और यहाँ पर इसको enable क करने के लिए हमें इसे accessibility क्या करनी पड़ेगी, allow करनी पड़ेगी, तो turn on now कर देते हैं, accessibility में, okay, और यहाँ पर जो है, doctor safety में जाएंगे, और इसको allow कर देंगे, okay, और वापी से आजाते हैं, doctor safety में अब, okay, और उसके बाद second option है, messenger protection, okay, तो, और मैं बहुत जादा, okay, बोलता इनको भी आप enable कर सकते हो, okay, आपकी मरजी है, okay, करना या ना करना आपके उपर depend करता है, okay, तो मैं suggest करूँगा कि इदना जरुरी नहीं है, लेकिन आप तब भी कर सकते हो, आपकी मरजी है, okay, उसके बाद है protection level, okay, फिर से, okay, तो यहाँ पर आप चूज कर सकते हो, protection level, तो य protection level पर click कीजे, और यहाँ पर choose कर लेंगे, हम teen को, okay, teen choose कर लिया, और बस, सिरफ इदनी चीज़े आपको set करनी थी, okay, और कुछ parents होते हैं, या कुछ adults होते हैं, जो चाते हैं, कि वो social networking sites को भी use ना करें, जैसे कि Facebook हो गया, Instagram हो गया, okay, अगर parents चाते हैं, कि उनके बच्चे न नाम लिखिए Facebook, और यहाँ पर जो है, आप URL डालिए उस website का, facebook.com, अब क्या करेगा, Dr. Safety, Dr. Safety इस वाली website को भी block कर देगा, Dr. Safety ने Facebook को भी क्या कर दिया, block कर दिया, अगर कुछ pond websites ऐसी हैं, जो Dr. Safety detect नहीं कर पा रहा है, okay, तो आप क्या कर सकते हैं, उस case में, blocked list में जा सकते Dr. Safety की, और वहाँ पर जाके आप add कर सकते हैं, उस pond website का URL, और Dr. Safety अगर देगा, उस website को भी block कर देगा, okay, तो इस तरह से आप custom websites को block कर सकते हैं, जो आप चाहो, okay, तो यह सारी settings आपको Dr. Safety में रखनी है, बाकी कोई काम नहीं करना है, आपको, okay, उसके बाद आपको क्या करना हैं, अब चाह करते हैं कि Dr. Safety काम कर रहा है की नहीं कर रहा है, तो ब्राउजर में जाएंगे, तो यहां पर लिखावाया गया, Dr. Safety is protecting you, okay, so यहां पर मैं प्राइवेट ब्राउजर में इसको रिकॉर्ड नहीं कर पाऊंगा, because यह रिकॉर्ड नहीं करता प्राइवेट ब्र की दिखा दूँगा इस फीस कैम में, okay, अगर करपाया, okay, तो यहां पर हम सर्च करेंगे Pondhub, okay, और Pondhub को यहां पर open करते हैं, okay, so Pondhub.com open नहीं हमें, so Pondhub.com, okay, .com इखुली हुई थी, okay, so यहां पर open करते हैं, first link को, okay, और इसमें हो सकता है कि Dr. Safety थोड़ा सा time ले, okay, स्टार्टिंग में, और यहां पर इसने इसको ब्लॉक कर दिया, okay, तो जिनना जादा जो हैं, इसमें सर्चीज होती रहेंगी, जैसे जैसे Dr. Safety को पता लगएगा, कि यह जो है Pondhub website है, इसको open नहीं होना चाहिए, वैसे ही वैसे यह क्या करेगा, immediately काम करना, start करेगा, एक और Pond website यहां पर try करते है, open करने की, triple x लिख दिया, मैंने, और आ गई, और यहां पर open करते है, इसको, दिखते हैं कि यह blocked, okay, तो Dr. Safety ने इसको block कर दिया, I think यह जो website है, यह Indian government के through भी blocked है, okay, ATL के network में, okay, तो फिर भी Dr. Safety ने क्या कर दिया, अपनी साइट से भी, Dr. Safety ने इस website को block कर दिया, okay, तो tension की बार निया, तो इस तरह से आप कर सकते है, block कर सकते है, वो Pond websites को, okay, एक बार मैं यहां पर भी करके दिखा दू, private browser में, okay, तो private browser open किया, okay, मेरे को नहीं पता कि वो record हुआ है की नहीं, लेकिन try करता हूं, okay, तो यहां पर मैं लिखूंगा, Pondhub, Pondh okay, enter किया, और इसको open कर दिया, link को, first link को open किया, और यह doctor safety ने इसको block कर दिया, okay, तो इस तरह से, I think, आपको दिखाई दिया होगा, शायद थोड़ा बहुत, okay, तो इस तरह से, जो है, sorry, तो इस तरह से, जो है, doctor safety काम करता है, okay, block कर लेता है easily, websites को, थोड़ी बहुत और बात कर लेते हैं, okay, तो parents और adults, basically क्या कर सकते हैं, okay, so parents क्या कर सकते हैं, वो doctor safety को lock लगा सकते हैं, app lock लगा सकते हैं, तो app lock में जाहिएगा, okay, और app lock के थूरू आप क्या कर सकते हो, doctor safety को lock लगा सकते हो, इससे क्या होगा, कि आपके बच्चे, अगर कभी try करेंगे, doctor safety को, uninstall करने तो उस case में उनको password डालना पड़ेगा और वो इसको delete नहीं कर पाइंगे और porn नहीं देख पाइंगे अब बात करते हैं कुछ और browsers की, जैसे की UC browser हो गया, Opera browser हो गया तो इन browsers में क्या होता है? वो सकता है कि Dr. Safety सिर्फ Chrome में काम करता हो, Firefox में काम करता हो, Opera में काम करता हो लेकिन UC में काम ना करता हो, तो उस case में आप क्या कर सकते हो, उस case में आप app lock की मदद से क्या कर सकते हो, UC browser को lock लगा सकते हो UC browser को आप lock लगा सकते हो, या हर किसी web browser को आप lock लगा सकते हो, जिसमें Dr. Safety काम नहीं कर रहा है अब जरूरी नहीं है कि Dr.Safety Chrome में काम करता है, Firefox में काम करता है तो UC में भी काम कर सकता है और हो सकता है कि जो भी security वेली application है वो UC में अगर रोक पार यह Porn को तो जरूरी नहीं है कि वो Chrome में भी रोक पाए तो यह चीज़ डिपेंड करती है software to software तो इस चीज़ से घबरानी की जरूरी नहीं है अगर Dr.Safety नहीं कर पा रहा है ब्लॉक किसी particular web browser के अंदर पॉंट को तो आप उस web browser को ही ब्लॉक कर दीजिए उस web browser पे app lock लगा दीजिए और जो adults हैं उनको मैं suggest करूँगा कि आप ऐसा lock लगाईएगा कि आपको भी password यादना रहे Biometrics कोई भी use मत कीजिएगा app lock में जैसे कि मैंने use किया हुआ यह fingerprint इसके जगा आप क्या चूज कर सकते हो यह written number चूज कर सकते हो ऐसा number लिखेगा जो आपको यादना रहे आपके mind में ना रहे वो number उसके थुरू आप क्या कर सकते हो हर चीज में जो है locked लगा दोगे अगर आप कोशिश भी करोगे app locked के थुरू इसको uninstall करने की तो आप नहीं कर पाओगे because आपको password ही यादनी रहेगा okay तो हर एक तरीका जो है block कर दीजेगा अपने लिए पाओण को देखने का because यह जो मैंने वे बताया है बच्चों के लिए तो 100% काम कर जाएगा 80% काम कर जाएगा लेकिन जो अडल्स हैं जो खुद को रोकना चाते हैं पाओण देखने से उनके लिए यह सिरफ 40% काम करेगा या 30% काम करेगा बाकि 60-70% आपके उपर डिपेंड करता है कि आप कितना contribute कर सकते हो इस चीज में आप कितना कितना मलब आप कितना ताइम दे सकते हो अपने आपको कितना कितना वो क्या बहुतते हम उसको यार मलब कितना डेडिकेटी डाप बेसिकली इस चीज को रोकने के लिए वो आपके उबर डिपेंड करता है आपको अपनी साइट से भी थोड़ा बहुत करना पड़ेगा तभी चीज सकसेस्फुल होगी अदरवाइस या चीज सकसेस्फुल नहीं हो सकती आप कोई भी वीडियो देख लो या कोई भी सॉफ्ट्वेट डानलोड कर दो वो किसी काम कर नहीं है जब तक आप खुद डेडिकेटिड नहीं होंगे आपको खुद भी डेडिकेटिड होना पड़ेगा और एक और चीज में आपको बता दू कि आप जब भी आपका मूड करता है पॉंड देखने का, तो आप कुछ और काम कर सकते हो, for example आप कोई नहीं चीज़ सीख सकते हो, गिटार बजाना सीख सकते हो, गिटार तो सिंपल सा हो गया, यार common है, तबला बजाना सीख लो हर्मोनियम सीख सीख सकते हो या कोई programming language सीख सकते हो या computer में कुछ सीख सकते हो gaming कर सकते हो, या फिर आप designing कर सकते हो clothes की, या खाना मना सकते हो या videos मना सकते हो, तो basically अपने आपको busy रखो, अगर आप अपने आपको busy रखोगे, तो आप के लिए बहुत अच्छा होगा और आपका मन भी नहीं करेगा point देखने का, okay जब आप अपने आपको busy रखोगे तो आपका मन भी नहीं करेगा point देखने का क्योंकि आपका mind किसी चीज में होगा आपका mind जो है, आपके काम किंदर होगा उस time, okay, तो आपका बिलकुल जो कि आपके काम आए, जो कि आपको अच्छी लगती है जुरी नहीं कि वही चीज सेखो जिससे आपको profit हो आप वो चीज भी सीख सकते हो, जो कि आपको अच्छी लगती हो, okay तो इस तरह से अपना time अपना time invest करो किसी चीज में, okay और इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, thank you so much for watching this video, please like, share and subscribe thank you so much for watching कोई question हो तो comment section में पूल सकते हो, जितने भी doubts थे application related, UC browser, Pond इन सब से related वो मैंने सारे के सारे cover कर दी है, okay तो इतना तो मैंने आपको बचा दिया कि 80 to 100% ये काम करेगी बच्चों के लिए ये चीज, okay जो parents चाते हैं अपने बच्चों को रोकना ये सारी चीज़ों चीज़े देखने से, okay और 30 to 40% ये काम करेगी उन लोगों के लिए जो अपने आपको रोकना चाते हैं, Pond देखने से, बाकी 70 to 60% आप लोगों को खुद देना पड़ेगा, okay बाकी में भी कुछ नहीं पर सकता है इसके लावा बाकी ना कोई अप्लिकेशन, चाहिए में से अची वीडियो हो तो वहां पर चाक कर सकते हैं, कोई और वीडियो आप चाक कर सकते हो, okay बाकी में पर चाहिए में पर चाहिए हो लेकिन जो मुझे बता है परसनली वह मैंने आपके बिता दी है इस वीडियो में और ये वीडियो खाफी जादा लंबी बनगी, okay तो एक मिनद में देख लो कि इनी लंबी बनी, okay तो पंदा मिनट की में नहीं जाद नहीं बनी, अठारा मिनट की बनगी होगी, शायद टोटल यपीज, so thank you so much for watching this video, please like, share and subscribe, bye, take a quick question in the comment section पूर सकते हो, bye bye झाल